हेलो एवरीवन, मैं हूं sumit kumar nager और computer guru hub में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि फाइल प्रोटोकॉल क्या होती है। कल वाली क्लासेस में मैंने आपको बताया था कि एक प्रोटोकॉल क्या होती है। प्रोटोकॉल बेसिकली, जैसा कि कल भी बताया था, एक सेट ऑफ रूल्स होती हैं जो किसी भी फॉर्मल कम्युनिकेशन में ये चीज़ बताती हैं कि उसको प्रोड्यूस करने का या उसको अकम्प्लिश करने का करेक्ट कंडक्ट और प्रोसीजर क्या होता है। तो प्रोटोकॉल के हमने बारे में बात की थी। ये बेसिकली क्या है, एक हमारे सेट ऑफ रूल्स है। सेट ऑफ रूल्स से मतलब है कोई भी नेटवर्क के ऊपर अगर कोई भी डिवाइस आपस में कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो कौन से रूल्स एंड रेगुलेशन है जो उनको फॉलो करने पड़ेंगे, वो इसको फॉलो करेंगे तभी कम्युनिकेशन बनेगा, वरना कम्युनिकेशन दोनों के बीच में नहीं बनेगा। और इसके साथ साथ जो हमारा प्रोटोकॉल है वो ये भी बताते, बता देता है अगर आपस में दोनों कनेक्ट होंगे तो कौन कौन सी कमांड किसके ऊपर चलेंगी, कौन सा डेटा रिसीव होगा और किस तरह का जो है वो Data Transfer होगा और कैसे हम उसको कंफर्म करेंगे। तो इसी तरीके से कल हमने HTTP के बारे में बात की थी, आज हम बात करेंगे FTP protocol के बारे में, जो क्या होती है हमारी File Transfer Protocol. तो हमें पता है File Transfer Protocol क्या होती है, इसको FTP कहते हैं। FTP का मतलब है File Transfer Protocol. ये क्या है, ये भी हमारी जो है एक स्टैंडर्ड इंटरनेट प्रोटोकॉल होती है जो प्रोवाइड करवाई जाती है TCP/IP के थ्रू। और हम इसको किस लिए यूज करते हैं, हम इसको यूज करते हैं transmitting the files from one host to another. कल हमने बात की थी वेब पेजेस के बारे में, जब हमने बात की थी क्लाइंट और सर्वर के बारे में। तो कल हमने बात की थी HTTP के बारे में, जो क्या कह रही थी अगर मुझे सर्वर से क्लाइंट तक कोई भी वेब पेजेस लेके आना है तो वो डेटा किस तरीके से लिया जाएगा। तो उसके अंदर था कनेक्शन थोड़े टाइम के लिए होता था। अब हमने जो है वो डेटा चेंज कर दिया है, हमने यहाँ पर वो वेब पेजेस या किसी और चीज का ना होते हुए यहाँ पर वो क्या है एक बड़ी बड़ी फाइल हो जाती है। तो जैसा हमने कल भी डिस्कस किया था कि जो भी हमारा डेटा होता है वो सर्वर पर रहता है, जो कि सर्वर के ऊपर अगर मेरा डेटा है तो उसके ऊपर बहुत सारे तरह का डेटा हो सकता है, कोई वीडियो फाइल हो सकती है, कोई ऑडियो फाइल हो सकती है। अगर मुझे वहां तक के वेब पेज को एक्सेस करना है तो मैं HTTP use करूंगा। अब मेरे को क्या करना है, अगर वहां से ट्रांसफर करना है कोई भी डेटा ऑडियो वीडियो की फॉर्म में या कोई भी दूसरी फाइल की फॉर्म में, अगर मुझे वहां से वो अपने सिस्टम में लेके आना है तो हम क्या यूज करेंगे, उस टाइम पर जो प्रोटोकॉल चलेगी वो FTP protocol होगी। तो बेसिकली अगर लेमन टर्म्स में बात की जाए तो वेब HTTP हमें ये, ये फीचर प्रोवाइड करवाती है कि मैं वेब पेज को एक्सेस कर सकता हूं, उसके ऊपर से मुझे कोई भी कंटेंट डाउनलोड करना है, सर्वर से उठा के अपने सिस्टम में लेके आना है, तो उसके लिए जो हमें बेसिकली यूज होती है वो क्या होती है, FTP protocol. तो हमें ये पता है कि it is mostly use for downloading the files from one computer to another computer. फिर उसके बाद बात करते हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ FTP, यानी कि FTP जब हमने बताई थी तो इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे। सबसे पहला शेयरिंग ऑफ फाइल्स, और इसका जो दूसरा सबसे ज्यादा बड़ा यूज था वो था एनकरेज करना रिमोट कंप्यूटर के ऊपर, क्योंकि जो हमें पता है सर्वर जो होता है बहुत बड़ा सिस्टम होता है। अब पहले लैपटॉप होते नहीं थे, लैपटॉप बहुत बाद में आया था, तो उससे पहले कंप्यूटर होते थे, तो एक कंप्यूटर को दूसरे प्लेस पर लेके जाना बहुत ही हैवी काम होता था।
तो उस टाइम के ऊपर जो है FTP को डिज़ाइन किया गया ताकि हमें जो है एक कंप्यूटर एक जगह से उठा के दूसरी जगह पर ना लेके जाना पड़े, हम दूर से ही बैठे बैठे उसको एक्सेस कर सकते हैं। और ये क्या करते हैं, transfer the data more reliably and efficient. फिर बात करते हैं हम Mechanism of FTP, यानी कि File Transfer Protocol का मैकेनिज्म क्या होता है। हमें पता है सर्वर के ऊपर कोई भी कंप्यूटर होता है वो इस तरह का हो सकता है, क्लाइंट कोई भी होगा वो इस तरह का हो जाएगा, या हो सकता है कि दो सर्वर आपस में ही एक क्लाइंट बने और एक सर्वर बने। तो जो सर्वर होता है उसके पास दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है हमारा Control Process और एक क्या होता है Data Transfer Process. इसके रिस्पेक्ट में जो क्लाइंट होता है हमारे पास, उसके पास ये दोनों चीज़ें तो होती होती है, साथ में क्या होता है एक यूज़र इंटरफेस होता है। आपको अभी आपने सर्वर के ऊपर नहीं देखा होगा तो सर्वर के ऊपर जैसे मेरा कंप्यूटर होता है वो ऐसा हो भी सकता है, बट कई बार हमारे क्या होते हैं डेडिकेटेड सर्वर होते हैं, उसके अंदर आपको कोई जीयूआई नहीं मिलता है, उसके अंदर बस एक पूरा का पूरा सिस्टम होता है, वो आपको लगाना होता है और उसको आप कमांड के थ्रू एक्सेस कर सकते हो, वहाँ पर कोई यूज़र इंटरफेस नहीं होता है। तो उस टाइम पर जो हमारे सर्वर होंगे वो कुछ ऐसे होंगे। फिर उसके बाद हम बात करते हैं जो हमारा FTP का, जैसे मैंने अभी बताया था, जो FTP Client है उसके पास तीन कंपोनेंट हो गए, यूजर इंटरफेस, Control Process और Data Transfer Process. और सर्वर के पास Data Transfer को छोड़कर बाकी दोनों प्रोसेस जो हैं वो ऐसे कैसे होते हैं। फिर हम बात करते हैं जो हमारा types of FTP connection है वो किस तरह का होता है। जैसा कि अभी हमारे पास यहाँ पर दो था, एक Control Process था और Data Transfer Process था। तो इसी के बिहाफ पर हमारे जो है types of FTP होते हैं, जो क्या होता है दो तरह का होता है, एक कंट्रोल कनेक्शन और एक क्या होता है हमारा डेटा कनेक्शन। तो कंट्रोल कनेक्शन क्या करता है, कंट्रोल कनेक्शन वो है क्या, बहुत सिंपल रूल जो है वो इसके यूज करता है। ये क्या करता है कि कंट्रोल कनेक्शन को एस्टेब्लिश करता है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं एक लाइन ऑफ कमांड और line of response at a time. तो ये क्या करेगा, कंट्रोल कनेक्शन जो है वो किसके बीच में होगा, कंट्रोल प्रोसेसेस के बीच में होगा। और कंट्रोल कनेक्शन जो है कब तक एस्टेब्लिश रहेगा, ये जब तक रहेगा जब तक FTP का पूरा का पूरा सेशन चल रहा है। HTTP के जैसा नहीं होगा कि आप मेरे से रिक्वेस्ट करेंगे, मैं कनेक्ट करूंगा, रिक्वेस्ट फुल फुल हो जाएगी और मैं डिस्कनेक्ट कर दूंगा, ऐसा वाला प्रोसेस जो है इसमें नहीं होता है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं जो हमारा डेटा कनेक्शन क्या होता है, वो किस तरीके से काम करता है। डेटा कनेक्शन जो है कॉम्प्लेक्स रूल यूज करता है, क्योंकि इसके अंदर जो है किस डेटा के ऊपर हम काम कर रहे हैं ये भी चीज़ें कंसिडरेशन में ली जाती हैं। तो जैसा ही हमारा कनेक्शन, जो कंट्रोल कनेक्शन था वो दो सिस्टमों के बीच में बना था, यहाँ पर जो है हमारा दो Data Transfer प्रोसेसेस के बीच में बनेगा। और ये क्या कहेगा, data connection opens when a command comes for transferring the file and closes when the file is transferred. तो यहाँ पर जो इसके पास जो कैपेबिलिटी आ रही है, जो इसका ये वाली चीज़ है जो डेटा कनेक्शन की है, वो HTTP के जैसा ही है कि जब तक File Transfer होगी जब तक कनेक्शन रहेगा और File Transfer होते ही कनेक्शन क्लोज हो जाएगा। फिर उसके बाद हम बात करते हैं हमारा FTP Client क्या होता है।
तो FTP Client बेसिकली क्या होता है, एक हमारा प्रोग्राम होता है जो FTP protocol को हमारे सिस्टम में जो है वो एस्टेब्लिश करता है और ये क्या करता है, हमको अलाउ करता है कि ट्रांसफ़र कर सके हम file between two host on the internet. यानी कि जैसे मेरा कंप्यूटर भी इंटरनेट पर जुड़ा हुआ है और कोई सर्वर भी इंटरनेट पर जुड़ा हुआ है, तो उनके बीच में अगर File Transfer करानी है तो जिस भी सॉफ्टवेयर का मैं यूज़ करूंगा उसको क्या बोलेंगे हम, FTP Client बोलेंगे। FTP Client क्या करता है, allow user to connect to a remote host and upload और डाउनलोड द फाइल्स. तो हम क्या कर सकते हैं, इससे अपनी फाइल अपलोड भी कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। फिर इसके अंदर जो और ऑप्शन आते हैं वो क्या आता है, FTP की जो क्लाइंट होता है उसके पास क्या होता है, एक सेट ऑफ कमांड्स होता है जिससे हम क्या कर सकते हैं, हम यूज़ कर सकते हैं कनेक्ट करने के लिए एक होस्ट को और ट्रांसफ़र कर सकते हैं file between you and your host and close the connection. यानी कि जैसे ही मैं सिस्टम के साथ कनेक्ट करूंगा वो कमांड के थ्रू से कनेक्ट होगा, उसके हमारे जो होस्ट है और मेरा कंप्यूटर है उसके बीच में कनेक्शन बनेगा और जैसे ही उनके बीच में File Transfer हो जाएगी वो कनेक्शन जो है वो क्लोज हो जाएगा। जैसे ही आप मान लो कोई भी सॉन्ग डाउनलोड करते हैं तो वो, वो एक पर्टिकुलर वेबसाइट वेब पेज के ऊपर जाता है या लिंक के ऊपर जाता है और वहाँ से वो File Transfer करनी शुरू कर देता है। तो जैसे ही वो फाइल पूरी की पूरी ट्रांसफ़र हो जाती है आपका, वहाँ से उस साइट से आपका कनेक्शन जो है वो हट जाता है। FTP प्रोग्राम क्या होता है, ये बिल्ट इन भी कंपोनेंट आता है किसी वेब ब्राउज़र के ऊपर। जैसे ही आप देखोगे कोई भी वेब ब्राउज़र में अगर मैं डाउनलोड करता हूं तो वो डायरेक्ट डाउनलोड कर लेता है, अलग से हमें जो है इसके लिए कोई भी डाउनलोडर लगाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर मैं चाहूँ तो इसको अलग से एज ए डाउनलोडर भी अपने कंप्यूटर में एस्टेब्लिश कर सकता हूँ। फिर ये क्या आते हैं, जी यू आई बेस्ड भी आते हैं। तो जी यू आई बेस्ड जैसे आज के टाइम पे कोई भी आप डाउनलोडर यूज़ करते हो, इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर करते हो या फास्ट डाउनलोड मैनेजर करते हो, तो वो क्या होता है, जी यू आई बेस्ड होता है। जी यू आई बेस्ड मतलब ग्राफिक यूजर इंटरफेस होता है, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, फाइल को इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं। और हमें जो है इसके लिए अगर बिना जी यू आई के अगर मैं किसी वेबसाइट के ऊपर कनेक्ट करूंगा तो मुझे कमांड में सारी चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी, बट अगर जी यू आई बेस्ड क्लाइंट हो जाता है मेरे पास तो मुझे कोई भी FTP कमांड याद नहीं रखनी होती, उसके लिए डायरेक्ट बटन बने होते हैं, वो उसको अपने आप हैंडल कर लेता है। तो ये था सब कुछ FTP protocol के बारे में। इन शॉर्ट मैंने बताया है, डिटेल में आपको बताया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और बिल्कुल बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है तो शेयर कीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करना जो है बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you all, thank you for watching.